बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम और बीजेपी सांसद सुशील कुमार मोदी के ऊपर आपत्तिजनक टिप्पणी किए जाने के मामले में lalu yadav की बेटी rohini acharya का ट्विटर अकाउंट लॉक कर दिया गया है। बीजेपी सांसद सुशील मोदी की शिकायत पर rohini acharya का अकाउंट ब्लॉक कर दिया गया था, लेकिन अब एक बार फिर लालू की बेटी रोहिणी ने ट्विटर पर वापसी कर ली है। एक दिन तक के प्रोफाइल लॉक होने के बाद अब उनका ट्विटर हैंडल एक बार फिर से एक्टिव हो गया है। rohini acharya का ट्विटर अकाउंट आज सुबह से एक्टिव हो गया, जिसके बाद सिंगापुर से उन्होंने लगातार एक के बाद एक कई ट्वीट किए हैं। rohini acharya ने एक बार फिर ट्वीट के जरिए न केवल डबल इंजन की बिहार सरकार पर निशाना साधा है, बल्कि अपने पिता लालू प्रसाद यादव को टैग करते हुए भी ट्वीट किए हैं। एक घंटे पहले यानी सुबह rohini acharya ने ट्वीट करते हुए लिखा कि लालू जी के सामाजिक न्याय को जिन्होंने जंगल राज बताया था, वो आज अपने दुशासन राज को सुशासन राज बताने पर अड़े हुए हैं। आपको बता दें कि बीते दिनों सुशील मोदी ने tejaswi yadav द्वारा बिहार की बेहाल स्वास्थ्य व्यवस्था पर सवाल उठाए जाने के बाद उनकी दो बहनों पर भी तंज कसा था। सुशील मोदी ने लिखा था कि tejaswi yadav के परिवार में दो बहनें एमबीबीएस डॉक्टर हैं। कोरोना संक्रमण के दौर में उनकी सेवाएं क्यों नहीं ली गईं? इस पर आरजेडी सुप्रीमो lalu yadav की बेटी rohini acharya भड़क गई थी। रोहिणी ने एकदम ठेठ बिहारी अंदाज में कहा था कि आकर मुंह थोड़ देंगे। सुशील मोदी के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए रोहिणी ने एकदम ठेठ बिहारी अंदाज में कहा कि आज के बाद मेरी बहनों पे ई भगोड़ा बोला ना तो बताना मुझे, इसकी बकलोली ना छुड़ा दिए तब देखना। बुधवार को रोहिणी ने सिलसिलेवार कई ट्वीट कर सुशील मोदी पर हमला बोला था। रोहिणी ने ट्वीट किया था, इत लेक पैच इत कर किस्मत आज अच्छा बाटे, नहीं तो हम वहां रहती तो इनका आज अच्छे से इलाज कर देती। ये अपन सृजन चोरनी बहन का खूब सेवा लिए और खूब मेवा खाए हैं, बहुत जल्दी सेवा का मेवा लाल से हिसाब होगा। rohini acharya ने आगे लिखा था, आज के बाद से मेरी या मेरी बहनों का नाम लिया ना ये लीचर तो मुंह तोड़ देंगे आकर, भाग यहाँ से राजस्थानी मेंढक। सुशील मोदी थेथर है, सुधरेगा नहीं जब तक बिहार की बेटियों से धुराएगा नहीं। खबरदार, आज के बाद तू या तेरे भोपू मेरी या मेरी बहनों के बारे में बोले ना तो समझ लेना, जाकर अपनी सो कॉल्ड प्रोफेसर बीवी से पूछ लेना कि बेटियों से कैसे बात की जाती है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।